दोस्तों Zerodha एप्लीकेशन में आपने अलर्ट्स फंक्शन का यूज़ ज़रूर किया होगा, पर कई बार अलर्ट ट्रिगर होके भी आप आपका बाइंग या सेलिंग ऑर्डर नहीं एग्जीक्यूट कर पाते। कोई भी रीज़न होगा, आप बिजी होगे तब आप मार्केट नहीं ओपन कर पाए या जो भी हो। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए Zerodha ने एक नया टाइप का ऑर्डर या फीचर आप कह सकते हो इंट्रोड्यूस किया है, जिसका नाम है ATO, यानी कि alert triggers order. अब इसका क्या मतलब है? जैसे ही आपका अलर्ट ट्रिगर हो जाएगा, आपकी ऑर्डर भी उसी के साथ प्लेस हो जाएगी। चलिए और डिटेल में मैं आपको एक एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। तो ATO का फीचर यूज़ करने के लिए आप चाहो तो डायरेक्टली यहाँ पर जितने भी स्टॉक्स हैं उनके राइट साइड में आप तीन डॉट देख सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, निफ्टी 50 मैंने इंडेक्स ऐड करके रखा है, उसके सबसे राइट में आपको तीन डॉट दिखाई देंगे, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो क्रिएट अलर्ट या स्लैश ATO का हमें बटन देखने के लिए मिलेगा। उस पर आप क्लिक करके ओपन कर सकते हो, या डायरेक्टली आप ऑर्डर्स वाले सेक्शन में अगर चले जाओगे और अलर्ट्स में आ जाओगे यहाँ पर ऊपर, और आपको न्यू अलर्ट पे क्लिक करना है। न्यू अलर्ट पे आप जैसे ही क्लिक कर दोगे, यहाँ पर ओनली अलर्ट भी आप सेट कर सकते हो और उसके राइट में आपको alert triggers order का बटन देखने के लिए मिल जाएगा। अब कई बार क्या होता है, मुझे मेरे दोस्त पूछते रहते हैं कि क्या निफ्टी अभी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, मैं लमसम अमाउंट इन्वेस्ट कर दूं क्या? मैं बोलता हूँ नहीं यार, अभी कहाँ आप, आप लमसम जाओगे, मार्केट ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, थोड़ा पाँच एक परसेंट या पाँच से दस परसेंट का अगर करेक्शन आ जाए तब इन्वेस्ट कर देना। पर ये पाँच से दस परसेंट का करेक्शन जब आएगा तब उसे कैसे पता चलेगा? अब यही फीचर ऑटोमेट करने के लिए ये ऑर्डर का हम यूज़ कर सकते हैं। तो हमें सिंपली क्या करना है, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे पैरामीटर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। आपको सिंपली एक बार इधर क्लिक करना है, ये सारे पैरामीटर्स आप लगा सकते हो। मैं क्या करता हूँ, क्लोज प्राइस पे सेट कर देता हूँ, यानी कि निफ्टी जिस भी दिन बाईस हज़ार के आसपास क्लोज होगा तो यहाँ पे मैं लेस देन और इक्वल टू कर देता हूँ और प्राइस मैं मैन्युअली सेट कर दूंगा ट्वेंटी टू थाउजेंड की। तो जिस भी दिन 22,000 के नीचे निफ्टी बंद कर देगा, आप चाहो तो यहाँ पर से परसेंटेज टर्म्स में भी इसे सेट कर सकते हो। और अभी हम कौन से कौन से स्टॉक्स आपको ऐड करने हैं वो आप यहाँ पर लगा सकते हो। मैक्सिमम 20 इंस्ट्रूमेंट्स आप लगा सकते हो। तो मैं तीन स्टॉक्स कोई भी ऐड कर लेता हूँ, जैसे टाटा पावर मैंने ऐड कर लिया। तो बाय सेल दोनों का ही ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। हम बाय पे लगा देते हैं। तो बाय पर क्लिक करते ही आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जो आपने आप, आप अगर काइट यूज़ करते हो तो पहले भी आपने देखा होगा। तो क्वांटिटी हम यहाँ पे सेट करेंगे, प्राइस आपको अगर लिमिट लगानी है या मार्केट लगानी है आप लगा सकते हो। और उसके बाद आपको सिंपली इसे ऐड टू बास्केट कर देना है। इसी के साथ साथ मैं और दो तीन शेयर ऐड कर लेता हूँ। तो मैंने तीन शेयर यहाँ पर ऐड कर लिए हैं, पर आप देख सकते हो ये दो ऑर्डर मैंने मार्केट की लगा दी है, पर बीच वाली जो ऑर्डर है वो मेरे से गलती से लिमिट वाली लग गई है। अब अगर आप इसको मॉडिफाई करना चाहते हो तो राइट में आपको तीन डॉट देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ से आपको एक पेन टाइप बटन देखने के लिए मिलेगा, उस पर अगर आप क्लिक कर दोगे तो आप यहाँ से इसे फिर से मॉडिफाई भी कर देता हूँ। मैं इसे भी मार्केट पर सेट करके मॉडिफाई पर क्लिक कर दूंगा तो ये उसी हिसाब से चेंज हो जाएगा। अगर आपको ये सेम शेयर को अलग से ऐड करना है तो आप क्लोन पे दबा सकते हो, तो ये क्लोन हो जाएगा।
अगर आपने सेलिंग के ऑर्डर लगाना चाहते थे, बाइंग के ऑर्डर लगा दी, तो ये बी जो दिख रहा है उस पर आप एक बार क्लिक कर दोगे तो ये सेल, सेल साइड में कन्वर्ट हो जाएगा। मैं फिर से इसे बाय साइड पर कन्वर्ट कर देता हूँ। इसी के साथ साथ दोस्तों अगर आप चाहो तो यहाँ से टिक करके इन्हें मल्टीपल इसमें डिलीट भी कर सकते हो। जैसे मैंने ये दोनों को सिलेक्ट कर दिया, डिलीट कर दूंगा, डिलीट पे क्लिक कर दूंगा तो ये डिलीट भी हो जाएगा। चलिए डॉम्स को मैं अगर हटाना चाहूँ तो सिर्फ मैं डॉम्स को सेलेक्ट कर लेता हूँ और डिलीट पे क्लिक कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो वो मेरे ऑर्डर से डिलीट हो गया है। नीचे की तरफ आप मार्जिन रिक्वायर्ड देख सकते हो, यानी कि ये ऑर्डर प्रोसेस होने के लिए कितना मार्जिन आपके अकाउंट में चाहिए होगा। पर दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ये जो प्राइस अभी चल रही है ये आज के दिन की प्राइस है। तो निफ्टी जिस दिन बाईस हज़ार के नीचे होगा, बट ऑब्वियस सी बात है रिलायंस और टाटा पावर का प्राइस आज के प्राइस से थोड़ा कम होगा, तो तब शायद आपको थोड़ी मार्जिन कम देखने के लिए मिले। और यहाँ पर अगर आप ज़्यादा सेट करते हो ऊपर की तरफ तो उस हिसाब से आप ये भी चेक कर लेना कि आपको मार्जिन किस हिसाब से कम लगने वाली है या ज़्यादा लगने वाली है, तो उतना मार्जिन आपको मेंटेन करना पड़ेगा, नहीं तो आपका ऑर्डर जो है वो फेल हो जाएगा। तो सिंपली आपको ये सारी चीज़ें सेट करने के बाद क्रिएट पे क्लिक करना है। क्रिएट पे जैसे ही आप क्लिक कर दोगे आप देख सकते हो अलर्ट्स वाले सेक्शन में आप आके ATOs आपकी चेक कर सकते हो। टाइप में आपको ATO देखने के लिए मिल जाएगा, स्टेटस इसका एनेबल है। अगर आपको लगता है कि नहीं यार अभी तो मार्केट में क्रैश शुरू ही हुआ है, 22,000 पे शायद मार्केट नहीं रुकेगा, उससे भी नीचे जा सकता है, तो आप ऑप्शंस में आके सिंपली इसे डिसेबल कर सकते हो या डिलीट भी कर सकते हो। आपको अगर कोई चेंजेस भी करने हैं तो एडिट का बटन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब हमने देख लिया दोस्तों कि हमने ATO कैसे लगानी है। अब कुछ कुछ बातों का हमें ध्यान भी रखना है, जैसे कि अब ये जो ATO order है दोस्तों ये मार्केट प्राइस प्रोटेक्शन फीचर के साथ आती है। अब क्या है ये मार्केट प्राइस प्रोटेक्शन, यानी कि अगर आप कोई मार्केट ऑर्डर भी लगाते हो तो आपको जो प्राइस मिलेगा वो प्रोटेक्टेड रहेगा। ज़्यादा जो प्राइस फ्लक्चुएशन बीच बीच में आ जाती है तो वो आपको रिस्क वहाँ पर मिटिगेट करके ही प्राइस आपका एग्जीक्यूट किया जाएगा। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर आप ये जो चीज़ है वो N S E equity and F N O, B S E equity and F N O में भी यूज़ कर सकते हो। यानी कि अगर आप कभी भी स्टॉक्स के अलावा भी इस इधर फ्यूचर एंड ऑप्शंस अगर यूज़ करते हो तो उस केस में क्या होता है, अगर कोई ऑप्शन के प्रीमियम में सडन स्पाइक आ जाता है और आपने अगर मार्केट ऑर्डर लगाया है तो उस केस में क्या होगा, Zerodha आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं करेगा, आप, आपको जो है वो एक रीजनेबल प्राइस पे ही ऑर्डर एग्जीक्यूट करवाएगा। तो ये ही होता है दोस्तों मार्केट प्राइस प्रोटेक्शन। और सबसे आखिरी बात दोस्तों, आपको पता ही होगा कि अलर्ट जो है वो एक साल तक यानी कि 365 दिनों तक वैलिड होते हैं। तो ATO का भी वैसा ही है दोस्तों, ATO भी जो है वो एक साल तक वैलिड होती है। तो अगर आपका 365 दिन तक ये ATO ट्रिगर नहीं होता तो ये एक साल के बाद ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। ये फीचर फिलहाल के लिए तो भी सिर्फ काइट या Zerodha के वेब जो वेबसाइट है उस पर अवेलेबल है, पर जल्दी ही Zerodha ने कहा है कि वो इसे मोबाइल पर भी लेकर आने वाले हैं। जैसे ही ये लोग मोबाइल पर ATO का फीचर लेकर आएंगे मैं उसी दिन वीडियो बनाकर आपके लिए लेकर आ जाऊंगा दोस्तों, और कैसे मोबाइल एप्लीकेशन में भी यूज़ करना है वहाँ पर भी हम देख लेंगे।
तो इसके लिए आप चैनल को ज़रूर से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके रख देना। वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर बनता है। और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।